Hello everyone, welcome to my channel. Indemnity bond से रिलेटेड जो जो डाउट्स हैं वो मैं इस video में क्लियर करने वाली हूँ। ये indemnity bond प्रथमा बैंक का है, तो I hope अगर आप कोई और बैंक में सेलेक्ट हुए हैं तो आप अपने बैंक की साइट से निकाल लीजिए, वही वाला फिल करना है। तो ये वाला बॉन्ड जो है प्रथमा बैंक का है जो मैं वहाँ ले गई थी, और इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, क्या हमें भरनी है, क्या वो फिल कराएंगे, वो सब मैं आपको इस video में बता दूँगी। बाकी अगर आपको ये नहीं पता चल रहा है कि बॉन्ड या ये फॉर्मेट कहाँ से निकालना है तो वो भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप उसे निकाल सकते हैं। सो let's start. इसमें है this indemnity is made and executed at. तो ये जो ये जो ब्लैंक था ये मैंने फिल नहीं किया था, वो उन्होंने ही वहाँ फिल कराया। तो यहाँ पे उन्होंने अपनी मतलब जैसे मुरादाबाद में हुआ था तो यहाँ पर मुरादाबाद डलवा दिया था, और यहाँ पर जो भी डेट थी, जैसे मेरा मतलब जो भी आपके जिस दिन में आपका टीवी होगा वो वहीं फिल कराएंगे। और ये 2020 काट के 2021 कर दिया गया था। तो ये है, मैं मैं अगर आपने भर दिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, वैसे अगर आपने कुछ नहीं भरा है तो ये ब्लैंक को आप छोड़ दीजिएगा। उसके बाद है बाय, अपना नाम यहाँ पर लिख देना, ठीक है। उसके बाद आपको आपका यहाँ पर लिखना है अपने फादर का नेम। उसके बाद अपना एड्रेस लिखना है, याद रखना अपना परमानेंट एड्रेस ही यहाँ पर लिखना। उसके बाद आपको यहाँ पर फर्स्ट पार्टी में अपने फादर का नेम यहाँ पर लिखना है। इसके बाद अपने पापा के फादर का नाम, मतलब आपके ग्रैंड फादर का नेम आपको यहाँ पर लिखना है। फिर उनका रेजिडेंट वही सेम अपना एड्रेस आपको यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद ये जो कॉलम है ये वही वहाँ फिल कराते हैं, ठीक है। तो ये आप इसे छोड़ देना, इसे बिल्कुल भरने की ज़रूरत नहीं है। इसमें यही वही है। फिर अपने पापा का नाम यहाँ पर लिखना है और यहाँ पर अपने ग्रैंडफादर का नाम लिखना है, ठीक है। उसके बाद आपको विटनेस में मैंने अपने भाई के और यहाँ पर अपने भाई के, यहाँ पर अपनी मम्मी के साइन करवाए थे, ठीक है। वहाँ मतलब उनका नेम लिख देना, एड्रेस प्लस एड्रेस, और यहाँ पर सिग्नेचर भी करवा लेना, ठीक है। यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, यहाँ पर नेम प्लस एड्रेस। और यहाँ पर आपको अपने खुद के साइन करने हैं, अपना नेम और एड्रेस। श्योरिटी में जैसे मैंने फादर का करवाया था, फादर की नेम और एड्रेस प्लस उनका, जैसे आप कोई भी श्योरिटी आईडी प्रूफ दे दे रहे हैं तो याद रखिए जैसे जो भी श्योरिटी में आपका नेम है और एड्रेस है वही यहाँ पर मेंशन होना चाहिए, क्योंकि आईडी की प्रूफ वो मांग रहे हैं और फ़ोटो कॉपी वो मांग रहे हैं बेसिकली, तो आपको ये वही वाला यहाँ पर फिल करना है। एक जो चीज़ है मैं स्टार्टिंग में बताना भूल गई थी कि आपको क्या करना है कि यहाँ पर आप नहीं प्लेस मत फिल करिएगा, क्योंकि मुझे जहाँ अच्छे से याद नहीं है कि मेरे ही से मेरे ही जगह पर लिखवाया था कि वहाँ जहाँ डीवी हुआ था वो लिखवाया था, तो आप ये मत फील करिएगा, I suggest you. वैसे I think जैसे आप जहाँ से बॉन्ड बना के ले जा रहे हैं वहीं का उन्होंने शायद फिल कराया था, तो मुझे अच्छे से याद नहीं है, तो I suggest you कि इसे इस ब्लैंक इसे ब्लैंक ही रहने दीजिए।
इसके बाद इसमें क्या होगा कि आपका जो तहसील में आप जाएँगे, वहाँ पर यहाँ पर स्टैंप लगवाएँगे, ठीक है? और जिस दिन आपका मतलब ये बनेगा बॉन्ड, उस दिन की आपके यहाँ पर डेट होगी, यहाँ पर स्टैंप वगैरह लगेगा वहाँ पर, ठीक है? और इसके अलावा एक और पेज आपको मिलेगा, उसमें ई स्टैम्प होगा वो, ठीक है? उसमें भी डिटेल्स लिखी जाएँगी। प्लस इसमें जैसे हमारे में था प्रथमा में कि हमको एक ब्लैंक स्टैम्प पेपर भी ले जाना था। तो जैसे मैं अपने स्टेट का ले गई थी तो वहाँ लेकिन यूपी का मांगा गया था, फिर वहाँ तुरंत बनाना पड़ा था। तो अगर आपका यूपी से नहीं बनाया और आपका दूसरे स्टेट से है तो वैसे आपको अगर प्रथमा में है तो ब्लैंक स्टैम्प पेपर की ज़रूरत पड़ रही है। बाकी non judicial bank blank stamp paper ले जाना है। और अगर आप दूसरे बैंक से हैं या दूसरे बैंक में आपका सिलेक्शन हुआ है तो वहाँ का मुझे अभी आइडिया नहीं है, आप अपनी साइट पे चेक कर लीजिएगा। हमारे में लेकिन ब्लैंक जो बॉन्ड ले जाना है वो यूपी का ही ले जाना है। Thank you I think सारे डाउट्स इस video में क्लियर हो गए होंगे। I hope आपको ये video पसंद आई होगी। Thank you for watching this video.